आप कहीं घूमने जाते हो तो इंटरनेट का इशू या हॉटस्पॉट का इशू हर किसी को फेस होता है और बाहर जाने के बाद इंटरनेट का इशू हो और कोई काम अटक जाए तो बहुत दिक्कत होती है। इसके लिए आज मैं लेके आया हूँ एक बहुत तगड़ा सोल्यूशन जो कि है TP link की तरफ से Travel Router. अब ये router क्या है, क्या इसके फीचर्स हैं, कैसे इसे यूज करना है और क्या आपको ये लेना चाहिए या नहीं, इन सारी चीजों की बात आज हम इस वीडियो में करेंगे। सो हेलो नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है Bee Tech पर। मैं हूं दीप और डायरेक्ट चलते हैं इस वीडियो में और बात कर लेते हैं हमारे TP link के Travel Router के बारे में। So let's check it out. So सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं इसकी unboxing से और चेक कर लेते हैं हमें बॉक्स में क्या क्या कंटेंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो ये है हमारा router, जैसे कि आप देख सकते हो सामने की तरफ हमें इसका नाम देखने को मिल जाएगा T L W R nine hundred two A C और ये Travel Router है। इसके अंदर हमें तीन साल की वारंटी भी देखने को मिल जाएगी। और इसकी फटाफट हम पन्नी उतार लेते हैं और पन्नी उतारने के बाद हम हमारे बॉक्स को अनबॉक्स कर लेंगे कि हमें इसके अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। और ये बॉक्स इसका इस तरह से स्लाइड होके ओपन हो जाता है। एंड वाओ, ये router बहुत ही ज्यादा स्मॉल है, मतलब सी हाथ में कितना छोटा सा router है। ये router काफी अच्छा है एज ए ट्रैवल फ्रेंडली क्योंकि ये बहुत छोटा है। इसकी ऊपर की पन्नी उतार लेते हैं और इसको फटाफट साइड में रख के बॉक्स के बाकी कंटेंट्स भी चेक कर लेते हैं। हम इसके ऊपर से कार्डबोर्ड का बॉक्स हटाएंगे तो हमें इसके अंदर बहुत सारी चीज़ देखने को मिल जाएगी। जैसे कि सबसे पहले इसकी पावर केबल जो कि ट्रैवल अडेप्टर में लग जाएगी और हमारे Travel Router में लग जाएगी ताकि उसे पावर मिल सके। इसके बाद हमें ईथरनेट केबल देखने को मिल जाएगी। अभी ईथरनेट केबल कैट फाइव की है, इससे ऊपर की नहीं है क्योंकि ये जो router है ये भी गीगाबिट router नहीं है, एक नॉर्मल हंड्रेड एमबीपीएस तक की स्पीड वाला router है। इसके बाद अगर हम चेक करेंगे तो हमें ट्रैवल अडेप्टर देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ उसके नीचे कुछ पेपर मैनुअल्स है जो हम बॉक्स से निकालेंगे भी नहीं क्योंकि हम बैठे हैं ना, आपको सब बता देंगे। तो फटाफट बॉक्स के कंटेंट्स को साइड में रख लेते हैं और चेक कर लेते हैं हमारे router को। तो इस तरह से हमें हमारा TP-Link का router देखने को मिल जाता है। बहुत ही ज्यादा छोटा है, मतलब बहुत ही ज्यादा ट्रैवल फ्रेंडली, बहुत ज्यादा है। इसकी बात करें बिल्ड और डिजाइन की तो सामने की तरफ हमें इसके अंदर TP-Link की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और राइट साइड पर हमें बहुत सारी नोटिफिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है, जैसे कि power, internet, wifi and USB. Right side पर हमें कुछ देखने को नहीं मिलता। नीचे की तरफ अगर हम देखेंगे तो हमें यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाता है, रिसेट का पोर्ट देखने को मिल जाता है और पावर का इनपुट देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड पर हम अगर देखेंगे तो हमें वैन या लैन का पोर्ट देखने को मिल जाता है और ये जो है गीगाबिट नेटवर्क सपोर्ट नहीं करता है, ये केवल हंड्रेड एमबीपीएस तक की स्पीड आपको देगा। उसके ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट बटन है जो कि मोड स्विच है। इस router के अंदर बहुत सारे मोड्स अवेलेबल है, तो उन सारे मोड्स के अंदर स्विच करने के लिए एक डेडिकेटेड बटन दे रखा है जिसके अंदर तीन मोड है। सबसे ऊपर है शेयर ईथरनेट, कोई भी ईथरनेट आप इसमें लगाते हो उसे डायरेक्टली शेयर कर सकते हो, शेयर हॉटस्पॉट, और थर्ड है हमारा एपी एक्सेस पॉइंट बनाना, रेंज एक्सटेंशन करना या फिर क्लाइंट मोड। तो सेटअप करने से पहले बात कर लेते हैं इस router में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो router कंपनी के अकॉर्डिंग मेनली चार चीजों में यूज होगा और मैं बताता हूँ मेनली आपके लिए अगर आप इसे एज ए Travel Router देख रहे हो तो केवल दो चीजों के लिए यूज होगा। सबसे पहले तो अगर आप कहीं जाते हो, किसी होटल वगैरह में स्टे करते हो और वहाँ पर आपको जो है इंटरनेट जो है वाईफाई नहीं देखने को मिलता है, इथरनेट ही देखने को मिलता है। आपने देखा होगा ना कई बार बिजनेस होटल्स में इथरनेट का पोर्ट होता है, तो वहाँ पर आपको क्या करना है, उसकी इथरनेट पोर्ट में इसकी जो इथरनेट केबल है वो लगानी है और जो इथरनेट केबल का दूसरा एंड है वो इसके इस वाले पोर्ट में लगा देना है और इसको पावर दे देनी है। उसके बाद इजीली आप अपने कितने ही डिवाइसेस में उस इंटरनेट को यूज कर सकते हो बहुत ही आसानी से। सेकेंडली हॉटस्पॉट। तो आपने यूएसबी डोंगल्स देखे होंगे काफ़ी सारे, और यूएसबी डोंगल्स जनरली इतने अच्छे कवरेज या इतने अच्छे डिवाइसेस का सपोर्ट नहीं देते हैं, सिर्फ उनसे आप एक डिवाइस में लगा के अच्छी स्पीड या अच्छा इंटरनेट ले सकते हो। बट इसकी मदद से जो इसके अंदर आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिलता है, इसमें आप डायरेक्टली यूएसबी डोंगल लगाना, इसे पावर देना और उसके बाद आप कहीं पे भी स्टे कर रहे हो तो वहाँ पे यूएसबी डोंगल के थ्रू आपने एक हॉटस्पॉट बना लिया है और ये अच्छी तरह से काफ़ी बढ़िया आपको कवरेज दे देगा। आप मल्टीपल डिवाइसेस को इसके साथ कनेक्ट कर सकते हो। ये दो इसके यूज के सिनेरियो है जो मुझे काफी अच्छे लगे एज ए Travel Router, जो कि इसे बताया गया है। बट इसके कुछ और यूजेस भी है, जैसे कि एट होम इन्होंने बताया कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप Travel Router इसे नहीं यूज कर रहे हो, इसे अगर आप नॉर्मल router यूज करना चाहते हो घर पे, तो इसके तीन मोड्स है। तीन मोड्स में सबसे पहला है एक्सेस पॉइंट। तो आपका एक router लगा हुआ है, उसके अंदर से इथरनेट केबल लगा के इसके दूसरे इथरनेट में लगा देना और इसकी वजह से आपने इसको एक्सेस पॉइंट मोड में डाल लिया है। तो दो फ्लोर पे अगर आपको इंटरनेट की स्पीड अच्छी चाहिए तो आप एक लंबी इथरनेट केबल लेके एक router से दूसरे router में लगा देना, तो काफ़ी अच्छा वर्क करेगा। Secondly range extender. Range extender कैसे वर्क करता है? आपको ये जो TP-Link का router है ये वाईफाई से ही कोई कनेक्शन अडेप्ट करेगा और उसी को आगे ट्रांसमिट कर देगा, रेंज बढ़ा के सुपर इम्पोज करता है फ्रीक्वेंसी को या जैसे भी करता है, ये नेट लेगा ताकि आपको कवरेज अच्छी मिले। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम इस फ्लोर पे है और इस फ्लोर से सिर्फ नीचे वाले फ्लोर पे या एक फ्लोर ऊपर वाले फ्लोर पे हमें अच्छी स्पीड चाहिए, तो उसके लिए क्या करेंगे, इस फ्लोर के ऊपर वाले फ्लोर पे हम इस router को लगा देंगे, क्योंकि इस router की रेंज फॉर एग्जांपल इतने एरिया में अच्छी है तो ऊपर वाले फ्लोर पे इस वाले एरिया में सिग्नल नहीं आ रहे होंगे, तो उसके लिए ये वाला router जब यहाँ पे लग जाएगा तो ये router आपके पूरे फ्लोर पे अच्छी तरह सिग्नल मेंटेन कर लेगा। तो रेंज एक्सटेंडर की तरह इसे काफी अच्छा यूज किया जाता है। और थर्डली क्लाइंट, आपका जैसे स्मॉल होम स्टूडियो है या फिर कोई सेटअप है तो उसमें इसे क्लाइंट मोड पे डाल के आपके क्लाइंट के लिए स्पेसिफिकली आप इंटरनेट असाइन कर सकते हो। इसकी ऐप में सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी आपको। TP link WiFi dot net पे जाना है। इन सारी चीज़ों के साथ बात कर लेते हैं इसे सेटअप भी कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको पावर इनपुट को, जो इसकी पावर वाली केबल है, वहां पे लगा देना है। नॉर्मल माइक्रो यूएसबी वाली केबल आप इसके अंदर लगा सकते हो। एक चीज़ का ध्यान रखना, ये वाला जो पोर्ट है ना इसका काफ़ी लूज सा है, तो इन्होंने सप्लाइड केबल दिया है वो भी ऐसे टिका के रख दो, हल्का सा भी हिलाओगे ना तो वो लूज पड़ जाती है। और सेम जो इशू था मैंने अमेज़न के जो कस्टमर रिव्यूज़ थे उनमें भी पढ़ा, तो इसलिए मैंने रिप्लेस कराने की नहीं सोची, इसी को मैंने एज ए इशू मान लिया है। तो इसके लिए आप ट्राई करना, जो माइक्रो यूएसबी केबल है मार्केट से परचेस कर लेना, थोड़ी सी लंबी लेंथ की होगी ताकि वो अंदर तक घुस जाए, क्योंकि इसका पोर्ट काफी अंदर तक करके इन्होंने डाल रखा है। पावर में लगाने के बाद आपको अपना मोड सेलेक्ट करना है। तो अगर आप ईथरनेट के थ्रू अपना नेट शेयर कर रहे हो तो ईथरनेट केबल लगाना और सबसे ऊपर वाला मोड शेयर ETH उस पर रख लेना। अगर आप हॉटस्पॉट लगा रहे हो, डोंगल लगा रहे हो तो शेयर हॉटस्पॉट, और उसके बाद थर्ड वाला अगर आप किसी router से कनेक्ट कर रहे हो तो थर्ड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट आप कर सकते हो। ये करने के बाद आपको अपने जो भी डिवाइस है, लैपटॉप है, मोबाइल है, कुछ भी है, उसके अंदर इसके वाईफाई को कनेक्ट कर लेना है। वाईफाई का नाम और पासवर्ड जो SSID है और पासवर्ड है इसके पीछे दे रखा है, वो कनेक्ट कर लेना। और कनेक्ट करने के बाद आपको जाना है tplink wifi dot net पे। यहाँ पे जाने के बाद आपको एक पासवर्ड सेटअप करना है। पासवर्ड सेटअप करने के बाद आप इंटरफेस देख सकते हो और इंटरफेस में आपको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी। एक चीज़ और, इसका जो यूएसबी पोर्ट है ना, इसको आप as a FTP server भी यूज़ कर सकते हो। मतलब कि आप इसमें अपनी हार्ड डिस्क लगा के छोड़ सकते हो अगर आपका होम स्टूडियो है और आप चाहते हो कि उस हार्ड डिस्क की फाइल सारे लोग एक्सेस कर पाए और आपके पास वाईफाई जो router है उसमें यूएसबी पोर्ट नहीं है, तो आप इसको as a USB port use कर सकते हो अपनी हार्ड डिस्क कनेक्ट करने के लिए। ये एक अच्छी बात है, आप इसकी सेटिंग में जाकर देख सकते हो यूएसबी पोर्ट की फंक्शनलिटी अवेलेबल है। और अगर आपको जानना है कि यूएसबी पोर्ट कैसे यूज़ करते हैं तो उसके लिए मैंने एक वीडियो में ढंग से बता रखा है स्टेप बाय स्टेप, तो उसके लिए मैंने कार्ड डाल दिया है यहाँ पे, हाँ यहाँ पे, यहाँ पे, हाँ यहाँ पे कार्ड डाल दिया, आप वहाँ जाके चेकआउट कर सकते हो। और इतने सारे स्पेसिफिकेशन और इतनी सारी इंफॉर्मेशन के बाद क्या एक्चुअली ये यूजफुल है, आपको लेना चाहिए या नहीं, तो बात कर लेते हैं आपको ये router लेना चाहिए या नहीं। स्टार्ट करते हैं इसके प्राइस से। इसका प्राइस टू थाउजेंड रुपीज है और मेरे अकॉर्डिंग ये थोड़ा सा ओवर प्राइस है, क्योंकि ट्रैवलिंग में आज की डेट में आप कहीं जाते हो बिजनेस होटल वगैरह में, आपको वैसे तो आजकल हर जगह वाईफाई देखने को मिलता है, बट अगर आप ऐसे पर्सन हो जिनको वाईफाई का इशू आता है तो वो इसको ले सकता है, बट इसके लिए टू थाउजेंड रुपीज़ लगाना काफ़ी ज़्यादा है। और टू थाउजेंड रुपीज़ में वैसे ही बहुत सारी चीज़ें आ जाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप ईजिली, जैसे अगर आप ट्रैवलिंग कर रहे हो और आपको ट्रैवलिंग का इशू है, तो मैं रिकमेंड करूँगा ढाई से तीन हज़ार वाला आप एक हॉटस्पॉट जो कनेक्शन होता है जिसमें सिम डाल के इंटरनेट जो है हॉटस्पॉट में कन्वर्ट हो जाता है, वो ले लो, वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, वो आपको हर जगह इंटरनेट प्रोवाइड कर पाएगा। जबकि ये तो लक वाली बात है कि आपको किसी बिजनेस होटल में ईथरनेट के थ्रू इंटरनेट मिल रखा है तो आप उसको लगा सकते हो और उसको यूज़ कर सकते हो। और वो भी अगर होटल में इंटरनेट कनेक्शन अच्छा है, काफ़ी अच्छा लग्जरी होटल है, वहाँ पे आपको हंड्रेड एमबीपीएस से ऊपर का इंटरनेट देखने को मिलता है, बट इसका लैन पोर्ट ही हंड्रेड एमबीपीएस सपोर्ट करता है, तो आपको कितना ही अच्छा इंटरनेट मिल जाए, सौ एमबीपीएस से ऊपर की स्पीड आपको इससे देखने को नहीं मिलेगी। इसके जो मोड थे उनमें दो ही मोड अच्छे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, ईथरनेट वाला या फिर यूएसबी डोंगल के थ्रू हॉटस्पॉट बनाने वाला। जो उसके होम वाले ऑप्शन है उनके लिए मैं इसको रिकमेंड नहीं करूंगा, मैं बोलूंगा दो हज़ार रुपये का दूसरा एक router परचेज कर लो, वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा अगर आप घर पे इसे यूज़ करने की सोच रहे हो। ये केवल एक Travel router है और अच्छा इसीलिए है क्योंकि ये छोटा है, बट दो हज़ार रुपये में हल्का सा महंगा है। अगर इसका प्राइस पंद्रह सौ रुपये के आसपास होता तो डेफिनेटली एक रिकमेंडेड बाय हो जाता पंद्रह सौ सोलह सौ रुपये में, अगर आपको किसी सेल वगैरह में अमेज़न की फ्लिपकार्ट की सेल में पंद्रह सोलह सौ रुपये का देखने को मिल जाता है और आप ऐसा Travel router देख रहे हैं तो डेफिनेटली आप ले सकते हो। प्रोज यही है इसके कि बिजनेस पर्सन के लिए काफी अच्छा है। मैं रिकमेंड करूंगा एक हॉटस्पॉट ले लो भाई, सिम डाल के उसको चला लेना, वो एक ज्यादा बढ़िया ऑप्शन रहेगा। आपको वीडियो कैसी लगी, मेरा ऑनेस्ट review इसके बारे में, क्योंकि बहुत सारे मेरे पास कमेंट्स भी आ रहे थे कि एक Travel router का review कर दो। आपका क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो कैसी लगी लाइक करके कमेंट करके ये भी बताना, और मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, have a nice day.